सुप्रभाद बच्चो यह है आपकी हिंडी क्लास और आज की हिंडी की क्लास में हम करने चा रहे हैं चेत्र पहचान तीन वर्ण चेत्र पहचान तीन वर्ण और बच्चो यहाँ पर वक स्टार्ट करने से पहले आपको डेट मेंशन करनी है आज की और यहाँ पर दे नेम, बुधवार, कक्षा, कार्य देखिए मैंने चित्र पहले से ही ब्रॉकर रखे हैं, बना रखे हैं आपको भी पहले चित्र बनाने हैं, ब्रॉकरने हैं उसके बाद आप उन चित्रों का नाम लिखोगे जैसा मैंने आपको पिछले क्लास में बताया था कि जिन शब्दों को हमने किया था, मैं हमने बोला था आपको उने खुझ जाके देखना है जिससे आप आसानी से चित्र बना सको, उनने पहचान सको तो चले, अगर आपने अभी भी नहीं देखा है, तो आप जाके आप देखोगे ठीके, चले, शुरू करते हैं हम चित्र पहचान देखे, फर्स नमबर पे किस चीज़ का चित्र है आपके पास आख वेरी गुड, आख बोलते हैं लेकिन हम तीन वर्णों वाले शाद में इसको यहाँ पर क्या लिखेंगे? न, य, न, नयन चले, दूसरा चित्र देखते हैं दूसरा चित्र पहचानी कौन सा है? कलश कलश, चले लिखते हैं क, ल, श, कलश क, ल, श, कलश देखिए नमबर थी पर किस चीज़ का चित्र है? सड़क सड़क चले लिखते हैं स, क, र, क, सड़क शब्द को बोलना पहले, उसके बाद लिखना है आप चले नमबर फोर पर देखिए किस चीज़ का चित्र है? बटन बटन लिखते हैं ब, ट, न, बटन नमबर फाइफ पर देखिए मटर मटर चले लिखते हैं म, ट, र, मटर देखे बच्चों, हमने चित्र पहचान कर लिए हैं आपको भी ऐसे ही चित्र अप ड्रॉ करने हैं पेरेंट से ड्रॉ नहीं कराने ठीके, आप बस पेरेंट से गाइड कर सकते हैं हेल्प ले सकते हैं पर खुद ड्रॉ करके कलरिंग करोगे ओके बच्चों, आप भी ऐसे ही चित्र पहचान करेगा बाई अब मिलेंगे अपनी अगली क्लास में